Samsung M thirty one lock screen notification setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन कैसे सेट कर सकते हैं। अगर आपको सेट करना नहीं आते तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखेगा, मैं आपको शो करके बताऊंगा कि कैसे आप जो है यहाँ पे सेटिंग सेट कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग पर एंड then आपको नीचे की तरफ आना है, लॉक स्क्रीन ओपन करना है और आपको मिलेगा नोटिफिकेशंस। नोटिफिकेशंस पर जाने के बाद दोस्तों आप लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन को ऑन या फिर ऑफ़ कर सकते हैं, सबसे पहली बात, ठीक है। अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए नहीं है लॉक स्क्रीन पे तो आप इसको बंद कर सकते हैं, अगर आपको चाहिए तो ऑन कर सकते हैं। चाहिए लेकिन कुछ रिक्वायरमेंट्स है आपका तो आपको नीचे पे वो रिक्वायरमेंट मिल जाएगा। जैसे कि आपको मान लीजिए डिटेल्स चाहिए, ठीक है, मान लीजिए आपको उस नोटिफिकेशन का डिटेल्स चाहिए लॉक स्क्रीन पे भी, कोई आपको व्हाट्सएप में मैसेज कर रहा है तो उसके जो यहाँ पे कंटेंट है, ठीक है, आप उसको पढ़ना चाहते हैं तो आप इस सेटिंग के मदद से पढ़ सकते हैं। तो ये जो डिटेल्स का सेटिंग है इसको ऑन करते हुए आप जो भी नोटिफिकेशन है उसके डिटेल्स पढ़ सकते हैं। उसका ट्रांसपेरेंसी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, अच्छी खासी ट्रांसपेरेंसी आप दे सकते हैं, लो या फिर हाई आप कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपको लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशंस तो चाहिए लेकिन आपको डिटेल्स शो नहीं करवाना है क्योंकि लॉक स्क्रीन पे कोई भी पढ़ सकते हैं, तो आप आइकॉन्स ओनली सेट कर लीजिएगा, ठीक है। हाइड कंटेंट आप कर दीजिए और उसके बाद कोई भी कंटेंट आपको शो ही नहीं होगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशंस सेटिंग कर सकते हैं। अगर डिटेल्स तो डिटेल्स का यहाँ पे मिलेगा ऑटो रिवर्स टेक्स्ट कलर या फिर हाइड कंटेंट वगैरह का सेटिंग आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको मिलेगा notifications to show, alert and silent notifications या फिर अलर्ट नोटिफिकेशंस ओनली, तो इसका भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो यह है दोस्तों आपका लॉक स्क्रीन का नोटिफिकेशन सेटिंग जो कि आप सेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.